Hello students, welcome in get knowledge spread knowledge. This is Divya Maheshwari. Students, आप सीख रहे हैं कंप्यूटर की it matrix का class-6 का लेसन 10, जिसका नेम है cyber security. और आज की वीडियो में हमारा टॉपिक रहेगा, हम इस चैप्टर में जानेंगे malware के बारे में कि malware क्या होता है। So without wasting the time let's begin. So firstly Eva हमसे यहाँ पर कुछ क्वेश्चन पुटअप कर रही हैं, जान लेते हैं क्या क्या पूछ रही हैं। सबसे पहले एवा ने पूछा है, where do you save your data while working on a computer. जब आप अपने कंप्यूटर पर वर्क कर रहे होते हैं तो आप अपना डेटा कंप्यूटर में कहाँ सेव करते हैं? तो आंसर भी एवा ही दे रही है कि you save it in the hard drive of computer. आप उसे अपने कंप्यूटर की हार्ड ड्राइव में सेव करते हैं। हार्ड ड्राइव का मीन्स होता है हार्ड डिस्क, दैट मीन्स इसे शॉर्ट फॉर्म में एच डी डी भी बोला जाता है। सो, अब एवा अगेन क्वेश्चन कर रही है कि is your data safe there, क्या आपका डेटा हार्ड ड्राइव में सेफ है? मीन्स वहाँ जहाँ पे आपने डेटा सेव किया है वहाँ पर सेफ है, वो डेटा सुरक्षित है। Sometimes the data stored on a computer can be lost, damage और इवन स्टोलन। कभी-कभी जो डेटा कंप्यूटर में स्टोर किया जाता है वो खो भी सकता है, डैमेज भी हो सकता है और यहाँ तक कि उसे चुराया भी जा सकता है। There are various technologies using which you can keep your data safe from potential, uh, cyber threats. तो बहुत सारी टेक्नोलॉजीज हैं जिनका यूज़ करके आप अपने डेटा को जो साइबर थ्रेट्स हैं उनसे सुरक्षित रख सकते हैं। Let us learn about cyber threats and security in detail. तो चलिए डिटेल में साइबर थ्रेट्स और सिक्योरिटी के बारे में जान लेते हैं। सो फर्स्टली हम जान लेते हैं इस चैप्टर में हम क्या-क्या सीखने वाले हैं। सबसे पहले हम सीखेंगे malware. Malware क्या होता है, जो कि आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ। एंड सेकेंड वीडियो में हम जानेंगे टाइप्स ऑफ malware, malware के कितने प्रकार होते हैं। एंड लास्ट में हम जानेंगे cyber security के बारे में। सो चलिए malware के बारे में जानते हैं। In this age of digitization, almost every small or big firm, private or government organization is maintaining its data and information in a digital form. इस डिजिटाइजेशन के युग में लगभग प्रत्येक छोटी या बड़ी फर्म, प्राइवेट या गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन अपने डेटा और इंफॉर्मेशन को डिजिटल फॉर्म में मेंटेन कर रही है। Keeping data in the form of a soft copy is considered beneficial due to certain reasons. एक सॉफ्ट कॉपी की फॉर्म में डेटा को रखना आज के समय में कुछ निश्चित कारणों की वजह से बेनिफिशियल समझा जाता है। मीन्स आज का युग क्या है, डिजिटाइजेशन का युग है और बड़ी-बड़ी फर्म्स हैं, प्राइवेट और गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन है, इन सब में जो डेटा रखा जाता है, इन्फॉर्मेशन को जो रखा जाता है वो डिजिटल फॉर्म में ही मेंटेन किया जाता है। और डेटा को एक सॉफ्ट कॉपी में रखना भी एक निश्चित कारणों की वजह से बहुत लाभदायक रहता है। उनमें से कुछ जो सर्टेन रीजंस हैं वो नीचे दिए गए हैं। Some of them are given below. First reason है data in the form of soft copy occupies less space as compare to physical files. Soft copy की फॉर्म में डेटा फिजिकल फाइल की तुलना में कम स्पेस ऑक्यूपाई करता है। देखिए, सबसे पहला तो रीज़न यही है कि जो सॉफ्ट कॉपी के फॉर्म में डाटा रखा जाता है और फिजिकल फाइल जो रखी जाती है उसकी तुलना में ये कम स्पेस लेता है। सेकेंड रीज़न है soft copy of data is not expose to many perils such as fire, flood, earthquake and so on. और दूसरा जो सर्टेन रीज़न है वो ये है कि कई सारे जोखिम होते हैं फिजिकल फाइल्स को रखने में, जैसे कि फायर का जोखिम है, फ्लड का भी जोखिम रहता है, अर्थक्वेक वगैरह का भी जोखिम रहता है। तो उससे यदि इन सब जोखिमों को ध्यान में रखा जाए तो सॉफ्ट कॉपी का जो डाटा होता है वो एक्सपोज नहीं होता है, उसमें उसके नष्ट होने के कोई चांसेस ही नहीं होते हैं। जबकि फिजिकल फाइल्स तो यदि फायर होगी तो वो जल जाएंगे, फ्लड में बह सकते हैं, अर्थक्वेक में भी ख़त्म हो सकते हैं, तो इस तरह से उसमें नहीं मिल पाती हमें फिजिकल फाइल, बल्कि सॉफ्ट कॉपी जो होती है वो अपने पास रहती है और उसके एक्सपोज होने का कोई डर नहीं होता है। थर्ड है सर्चिंग एनी फाइल और document on a computer is quite easy and time saving. एक कंप्यूटर में डॉक्यूमेंट्स को या फाइल्स को सर्च करना बहुत ही आसान हो जाता है और साथ के साथ हमारा टाइम भी सेव होता है। यदि किसी भी फाइल को सर्च करना है फिजिकल फाइल की कंपेयर में, तो फिजिकल फाइल को ढूंढने के लिए पूरे रूम में जाना पड़ेगा, जो जहाँ पर फिजिकल फाइल्स होती हैं उन्हें ढूंढना पड़ेगा कौन सी फाइल हमें चाहिए। जबकि कंप्यूटर में केवल हम टाइप करके या फिर सर्चिंग करके बहुत ही आसानी से बहुत ही कम समय में डॉक्यूमेंट या फाइल को सर्च कर लेते हैं। एंड नेक्स्ट है managing and organising digital data is low maintenance. और सबसे खास बात यह है कि डिजिटल डाटा लो मेंटेनेंस पे मैनेज और ऑर्गेनाइज होता है, मीन्स उसको प्रबंधित करना, ऑर्गेनाइज करना बहुत ही कम मेंटेनेंस पर होता है। और लास्ट है it's save cost include on paper and ink. और साथ में पेपर और इंक की भी कॉस्ट बच जाती है। देखिए, सबसे ज़्यादा जो फिजिकल फाइल्स में लगता है वो कॉस्ट आती है पेपर और इंक की, और जब डिजिटल डेटा रखा जाएगा तो पेपर इंक की ज़रूरत ही नहीं होगी, तो उससे हमारी इसकी लागत भी बच जाती है जो पेपर और इंक में लगती है। However digital data is prone to many risk. फिर भी डिजिटल डाटा में कई रिस्क होते हैं, बहुत सारे खतरे होते हैं। These risk are known as cyber threats, और इन्हीं खतरों को साइबर थ्रेट्स के रूप में जाना जाता है। Cyber threat refers to the malicious attempt to damage और disrupt a computer network और सिस्टम। साइबर थ्रेट एक कंप्यूटर नेटवर्क या सिस्टम को डैमेज या फिर बाधित करने के लिए, stealing someone's intellectual property, identity और मनी, किसी की इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी, आइडेंटिटी या मनी को चुराने के लिए किए गए Malicious प्रयास को संदर्भित करता है। मीन्स साइबर थ्रेट्स क्या है? साइबर थ्रेट्स कंप्यूटर नेटवर्क में जो डैमेज करने के लिए या डिसरप्ट करने के लिए या फिर किसी की इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी, आइडेंटिटी या मनी को चुराने के लिए जो प्रयास किए जाते हैं उसको संदर्भित करता है।
Now info box में एवा में बता रही है the term cyber means computer और internet and threat means danger और हार्म। जो शब्द साइबर है उसका मीन्स होता है कंप्यूटर या फिर इंटरनेट और थ्रेट का मीन्स होता है खतरा या फिर हानि। Malware is one of the biggest threat to a computer and data stored in it. Malware एक कंप्यूटर और उसमें स्टोर किए गए डेटा के लिए एक बहुत बड़ा खतरा होता है। चलिए अब जानते हैं malware के बारे में। Malware होता क्या है? The term malware is a combination of two words. शब्द malware दो शब्दों के कॉम्बिनेशन से मिलकर बना है, malicious and software. Malicious means harmful and software means program. Malicious का मीन्स होता है हानिकारक और सॉफ्टवेयर का मीन्स होता है प्रोग्राम्स। दैट मीन्स कि एक हानिकारक program. Hence malware refers to various kinds of harmful, unsolicited और इंट्रूसिव सॉफ्टवेयर। इसलिए malware को विभिन्न प्रकार के हानिकारक, अनचाहे और हस्तक्षेप करने वाले सॉफ्टवेयर के रूप में संदर्भित किया जाता है। That are written and developed to create mischief और हर्ट द यूजर, जो कि शरारत करने के लिए या किसी को चोट पहुंचाने के लिए लिखे जाते हैं या डेवलप किए जाते हैं। Different types of malware are virus, trojan, worms, spyware, spam and so on. विभिन्न प्रकार के जो malware हैं उनमें जैसे कि वायरस होता है, ट्रोजन्स होते हैं, वॉर्म्स, स्पाईवेयर, स्पैम वगैरह होते हैं। Malware deliberately causes harm to computer. Malware जानबूझकर कंप्यूटर में हानि का कारण बनता है। Here are some of them, उनमें से कुछ इस प्रकार हैं जो कि हानि के कारण है। सबसे पहला रीजन होता है डिस्टर्बिंग इट्स नॉर्मल फंक्शनिंग। सबसे पहले जो malware करता है वो कंप्यूटर की जो नॉर्मल फंक्शनिंग है उसे डिस्टर्ब करने का काम करता है। सेकंड है destroying, stealing and deleting sensitive data और इंफॉर्मेशन। कंप्यूटर के सेंसिटिव डेटा या इंफॉर्मेशन को डिस्ट्रॉय करने का काम, स्टील करने का मीन्स चुराने का या डिलीट करने का काम करता है, कारण बनता है इसका। एंड लास्ट है monitoring end users computer activity without their consent. और यूजर की जो एंड यूजर है उसकी कंप्यूटर एक्टिविटीज पर निगरानी रखता है बिना उसकी सहमति के। मीन्स यूजर से कोई सहमति नहीं लेता है और उसकी एक्टिविटीज को वो निगरानी करता है। नाउ जानते हैं how do malicious software spread. जो Malicious software हैं वो किस तरह से फैलते हैं। Any malicious software is specifically design to spread from one system to another. कोई भी Malicious सॉफ्टवेयर एक सिस्टम से दूसरे सिस्टम में स्प्रेड करने के लिए एक विशेष रूप से डिजाइन किया जाता है। मीन्स उसको इस तरह से डिजाइन किया जाता है जिससे वो आसानी से एक सिस्टम से दूसरे सिस्टम में फैल जाए। As malware is of intrusive nature, चूंकि malware जो है वो इंट्रूसिव नेचर का होता है, मीन्स हस्तक्षेप की नेचर का होता है, अपनी दखल अंदाजी करने की नेचर का होता है। Therefore it can be easily detected as soon as it enters और इन्फेक्ट्स अ कंप्यूटर सिस्टम। तो इसीलिए जैसे ही वो कंप्यूटर सिस्टम में एंटर होता है या उसे इन्फेक्ट करता है तो इसे आसानी से डिटेक्ट नहीं किया जा सकता है।
Malware requires a carrier to enter into a computer. एक कंप्यूटर में एंटर करने के लिए malware को एक कैरियर की आवश्यकता होती है। Some of them are mention below. उनमें से कुछ कैरियर्स को नीचे मेंशन किया गया है, बताया गया है कि किन कैरियर्स के द्वारा malware कंप्यूटर में एंटर करता है। सो फर्स्ट है through email attachments, infected pen drives और C D D V Ds. Email attachment के द्वारा और इन्फेक्ट की गई पेन ड्राइव या सी डी डीवीडीज के द्वारा एक malware कंप्यूटर में एंटर करता है। तो ये फर्स्ट कैरियर आ जाता है ईमेल अटैचमेंट। सपोज आपने कोई ईमेल अटैचमेंट प्राप्त किया और उसमें आ, कोई malware है, जैसे ही आप ईमेल ओपन करेंगे तो आपके कंप्यूटर में उस ईमेल के साथ साथ malware भी एंटर कर जाएगा। और यदि आपने कोई पेन ड्राइव यूज़ की और उस पेन ड्राइव में malware होता है तो उसके द्वारा भी malware आपके कंप्यूटर में एंटर कर पाता है। सी डी डीवीडीज़ के साथ भी इसी तरह से आ पाता है। सेकंड है बाय डाउनलोडिंग और इंस्टॉलिंग एनी फाइल और सॉफ्टवेयर ऑनलाइन। ऑनलाइन किसी भी फाइल या सॉफ्टवेयर को डाउनलोड करने या इंस्टॉल करने से malware को एक कैरियर मिल जाता है और वो उस सॉफ्टवेयर जो इंस्टॉल किया गया है या डाउनलोड किया गया है उसके साथ साथ आपके कंप्यूटर में एंटर कर पाता है वो। थर्ड है through link sent by instant messaging platform. Instant messaging के जो प्लेटफॉर्म हैं उनके द्वारा आ, कोई भी लिंक सेंड करने पर भी malware कंप्यूटर में एंटर कर पाता है। एंड नेक्स्ट है clicking on any compromised advertisement और लिंक वाइल सर्फिंग इंटरनेट। जब आप इंटरनेट पर सर्फिंग कर रहे हैं तो किसी कॉम्प्रोमाइज्ड एडवर्टीजमेंट या लिंक पर क्लिक करने से भी malware आपके कंप्यूटर में एंटर कर जाता है। तो इस तरह से Malicious software spread करता है। अब malware के सिम्टम्स क्या होते हैं? जब आपके कंप्यूटर में malware आ जाता है तो उसके सिम्टम्स क्या हैं, इन्हें भी जान लेते हैं। कैसे पता चलेगा कि कंप्यूटर में malware आ चुका है? तो Malware Symptoms में बताया गया है the main purpose of a malware is to disturb the proper functioning of a computer system. Malware का जो मेन उद्देश्य होता है, जो मुख्य उद्देश्य है, वो कंप्यूटर सिस्टम के प्रॉपर फंक्शनिंग को डिस्टर्ब करना होता है। When any malware enters into a computer, जब कोई भी malware कंप्यूटर सिस्टम में एंटर कर जाता है, it may trigger various strange activities in it. तो वह बहुत सारी अजीब सी एक्टिविटीज़ करने लगता है। The most common symptoms which indicate the presence of malware in a computer system are listed below. जो बहुत ही कॉमन सिम्टम्स होते हैं जिनसे पता चलता है कि कंप्यूटर सिस्टम में malware उपस्थित है, जो इंडिकेट करते हैं, उनकी लिस्ट कुछ नीचे दी गई है, चलिए जान लेते हैं। सबसे पहली है इंडिकेशन कि slow processing speed, a computer runs comparatively slow. जैसे ही malware आपके कंप्यूटर में एंटर कर जाएगा तो आपकी जो प्रोसेसिंग स्पीड है वो स्लो हो जाती है। कंप्यूटर जो है वो तुलनात्मक तरीके से यदि हम पहले वाले कंप्यूटर की तुलना करें और malware आने के बाद की तुलना करें तो उसमें उसकी स्पीड जो होती है वो स्लो हो जाती है।
सेकंड है लेस फ्री मेमोरी। मेमोरी कम हो जाती है, जो फ्री मेमोरी है वो कम हो जाती है। Size of free memory automatically reduces. जैसे ही malware एंटर करता है उसके बाद आपकी जो फ्री मेमोरी साइज है वो ऑटोमेटिकली कम होना शुरू हो जाता है। नेक्स्ट आ जाता है slow loading. Any computer program और application takes longer than usual to work, run and sometimes does not even work normally. कोई भी कंप्यूटर प्रोग्राम या एप्लीकेशन खुलने में, चलने में बहुत समय लेता है, मीन्स स्लो लोडिंग शुरू हो जाती है। जैसे ही किसी प्रोग्राम को चलाने में बहुत कम समय लगता था, अब उस प्रोग्राम को चलाने में, उस पर वर्क करने में बहुत ज़्यादा समय लगने लगता है और यहाँ तक कि वर्क नॉर्मली जो है वो भी नहीं हो पाता है। नॉर्मली जो काम करते हैं उसे करने में भी बहुत प्रॉब्लम आती है, बहुत ही स्लो लोडिंग हो जाती है। नेक्स्ट है low hard disk space. Hard disk का जो स्पेस है वो लो हो जाता है। Sometimes a computer start showing low memory capacity status although there is a lot of unused memory space. यद्यपि कंप्यूटर में अनयूज्ड मेमोरी स्पेस बहुत सारा होता है, लेकिन फिर भी कभी-कभी कंप्यूटर्स जो हैं वो कैपेसिटी स्टेटस जो होता है, जो मेमोरी का कैपेसिटी स्टेटस होता है उसे कम दिखाना शुरू कर देते हैं कि बहुत ही लो मेमोरी कैपेसिटी स्टेटस दिखाना शुरू कर देता है। और hard disk runs out of space, hard disk out of space run करती है। Unknown files are added to the hard disk, और साथ में अननोन फाइल, जिन फाइल्स को हम जानते भी नहीं है, जो हमारी फाइल्स नहीं है, वो हार्ड डिस्क में ऐड होनी शुरू हो जाती हैं। तो ये लो हार्ड डिस्क स्पेस होना स्टार्ट हो जाता है जब malware आ जाता है कंप्यूटर में। देन है लॉस ऑफ डेटा। डेटा का लॉस होता है। समटाइम्स सर्टेन फाइल्स और डॉक्यूमेंट्स आर डैमेज और ऑटोमेटिकली डिलीटेड। कभी-कभी कुछ निश्चित फाइल्स या डॉक्यूमेंट्स ऑटोमेटिकली डैमेज हो जाते हैं या डिलीट हो जाते हैं अपने आप ही। एंड नेक्स्ट है बूटिंग ट्रबल्स। कंप्यूटर में शटडाउन और रिस्टार्ट ऑटोमेटिकली। कंप्यूटर अपने आप ही शटडाउन हो सकता है या फिर ऑटोमेटिकली रिस्टार्ट हो सकता है कि जैसे शट हुआ और अपने आप ही स्टार्ट हो जाता है। तो ऐसी समस्या में भी malware का ही सिम्टम कहा जाता है। एंड नेक्स्ट है hanging. A computer often stops responding और हैंग्स। एक कंप्यूटर अक्सर स्टॉप हो जाता है, रुक जाता है या फिर हैंग हो जाता है। ये भी malware का ही सिम्टम है। एंड लास्ट है error message. Error messages and unwanted popups start appearing on the computer screen. Computer screen पर एरर मैसेजेस आने लगते हैं या फिर अनवांटेड पॉपअप्स स्टार्ट हो जाते हैं, वहाँ दिखने लगते हैं। फालतू के पॉपअप्स जो होते हैं जिन्हें हम नहीं चाहते, अनचाहे पॉपअप्स आने लगते हैं। तो ऐसी कंडीशन में जब एरर मैसेजेस आने लगे, अनवांटेड पॉपअप्स आने लगे, तो तब भी आप समझिए कि malware आ चुका है, आपके कंप्यूटर में एंटर कर चुका है। नाउ इन्फो बॉक्स में अब हमें कुछ इन्फॉर्मेशन दे रही हैं। Malicious software can damage or corrupt programs, applications or software stored in a computer. Malicious software आपके कंप्यूटर में स्टोर किए गए प्रोग्राम्स, एप्लीकेशंस या सॉफ्टवेयर को डैमेज कर सकता है या करप्ट भी कर सकता है, but can not infect any computer hardware, लेकिन आपके कंप्यूटर हार्डवेयर को इन्फेक्ट नहीं कर सकता है। देखिए Malicious software किसी भी प्रोग्राम, एप्लीकेशन, सॉफ्टवेयर या फाइल को तो इन्फेक्ट कर सकता है, उसे डैमेज भी कर सकता है, उसको डिस्ट्रॉय कर सकता है, लेकिन आपके कंप्यूटर हार्डवेयर को कोई इन्फेक्ट नहीं कर सकता। जैसे कि आपकी हार्ड डिस्क उससे ख़राब नहीं होगी, आपकी रैम ख़राब नहीं होगी, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आती है।
Therefore it can not cause any physical damage to a computer, इसीलिए यह एक कंप्यूटर के फिजिकल डैमेज में किसी भी तरह से कारण नहीं हो सकता है। आई होप स्टूडेंट्स आपको ये वीडियो क्लियर हो गया होगा। If you have any query so you can comment me in the comment box. Next video में नेक्स्ट टॉपिक के साथ अगेन आपसे मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय।